नमस्ते जी नमस्ते क्या हाल चालें आपके सर जी हम तो बहुत अच्छे हैं आप बताईएगा ओह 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 कई जगह नमस्ते हो गया प्रेम से बोलेंगे राध हे राध हे और सनाओ क्या हल चाल सब मौझ बाहर हां सर जी सब ठीक है तो इस समय हमारे सामने आ रहे हैं बिरंदर प्रसाद यश शिवम मुझे पहले बताईए ओडियो वीडियो फाइन है या नहीं है अगर सब ठीक ठाक है तो फिर मैं अपनी कथा को आगे बढ़ाता हूं चेक करके बताएं जरा गुड़ मॉर्निंग यह सर फाइन है तो पहले एक बात बताओ मैं तुम्हें अपना इंट्रड़क्शन दू यह जानते हूं सबसे पहली बात तो यही निकल के आती है मेरे लिए तो आप नए नहीं हो लेकिन क्या मैं आपके लिए नया हूं या नहीं पहले मुझे इसका पता लग जाए फिर एकॉर्डिंग मैं आपसे बात करूँगा लो भाया सार आयम वाचिंग और सीए फाइनल लेक्चर बहुत अच्छी बात है बुखार था आपको तो हाँ बच्चा मुझे बुखार था इवन आज भी है बट चुकि आज हमारी कलाश शेडूल थी डैमो शेडूल था त तो जो बच्चे सीए फाउंडेशन पास करके आए हैं आप तो सीए इंटरमीडियेट में आपका बहुत-बहुत स्वागत है और आपकी जो असल पढ़ाई है सीए की वो शुरू होती है अब आप तक तो क्वालिफाइंग राउंड खेल रहे थे आप कि कौन-कौन किया और आपको यहां पर लेकर आ गए है आज के इस डिसकुशन में इस लेक्च्चर में मैं आपको बताऊंगा कि आपका सब्जेक्ट क्या है और मैं इस सब्जेक्ट को आपको कैसे पढ़ाऊंगा यह पूरा वीडियो ध्यान से दिखेगा मेरे सब्जेक्ट के पढ़ने की स्टाइल के साथ साथ आपकी बहुत कुछ समझ बढ़ेगी इतना सारा कंटेंट है उसको कैसे हैंडल करना है कि अप्रोच लगा रही है वो थोड़ी से अलग होगी जितना कि आप अब तक पढ़ते आए हैं उससे अलग होगी तो इसलिए इस वीडियो को जरूर देखेंगे आप बीच में कोई भी इसके बच्चा नहीं करेगा ठीक है हाँ चार जी ठीक है जी तो आईए जरा हमारे साथ में यहां पर हम आपको कनेक्ट कर देते हैं यहां अपने आइपेड के साथ में और यहां गया मैंने कुछ यहां पर आपके लिए तयार किया है और यहां पर हम लोग देखते हैं तो सबसे पहले आप उसके बारे में जानिये जो आपको इस अब्जक पढ़ाने वाला है पहले समझे हमारा डमरू क्या कहता है जैसे गाओं में कभी मदारी आया करता था ना तो डमरू बजा बजा के बच्चों के कठा करता था हम भी भागे भागे जाया करते थे खेल दिखाने के लिए आया करता था तो कोई बच्चों कहीं से भी है दूर दूर से भाग भाग कर आते थे तो ऐसे ही मैं अपने नन्ने मुन्ने प्यारे प्यारे क्यूट क्यूट से मासूम मासूम से इन बच्चों के लिए दमरू बजाता हूँ जिससे कि वो अपने पंच्छियों की तरह अपने पेड़ों की शाखाओं से उतर-उतर कर क्लास में आकर बैठ जाते हैं तो इसलिए प्यार से लोग मुझे डमरु वाले बाबा के नाम से भी जानते हैं, तो पहला introduction तो मेरा ये है, दूसरा, इन 2007 मैंने C.A. क्वालिफाई किया था, नाम मेरा है C.A. राजकुमार, और लेकिन जहां तक सवाल है पढ़ाने का, तो मैं October 99 से बच्चों को पढ़ा रहा हूं, शुरू मैं मैंने पढ़ाई थे, A for Apple, B for Boy, यहां से शुरूबात करी थी मैंने, ठीक है, 12th में था उसम्मेपे मैं है, तो उसके बाद में फिर जब मैं ग्रेजुएशन में आया, तो मैंने इंटरमीडियेट तक के बच्चे पढ़ाए, यानि जो प्लस टू होता है, ग्रेजुएशन के बाद मैंने अपना C.A. जोइन किया था, क्योंकि हमें लगता था, कि हम C.A. बनने लाइक है नहीं, फिर किसी ने मोटिवेट किया कि ने ने तुम कर सकते हो, तो हम C.A. में आये और C.A. मने क्वालिफाई किया, जब मैं C.A. कर रहा था, उस समय भी मैंने C.A. इंटरमीडियेट के बच्चे पढ़ाए थे, और C.A. फाइनल का एक्जाम देने के बाद, रिजल्ट आने से पहले, मैं दो बैच पढ़ा चुका था, इंडरेक्ट टेक्सेशन के C.A. फाइनल में, शुरुवात होई दिल्ली से, C.A. बनने के बाद जो प्रफेशनल जर्नी, और यहां पर 2008 के शुरू में ही मेरा पहला बैच बना, फेस टू फेस, और उसके बाद 2010 में, हमारा बड़ा बैच बन गया था, औरिटोरियम वाला, जहां पर साथ सुबच्चे बैठते हैं, इन बिट्वीन, 2008 में, सैटलाइट कॉनसेप्ट आये था, इंडिया के अंदर, C.A. कोची में हैं, तो 2008 से लेकर, मैं अब तक, इस तरह से, औल ओवर इंडिया सुडेंट को पढ़ा रहा हूँ, यह मेरा सौभाग्य है, सैटलाइट मोड में हमने शुरुवात करी थी, तीन बच्चों से, स्टार्टिंग डेपर तीन बच्चे थे, थर्ड दिसमबर 2008 में, और यहां पर हमारा जो पीक है, वो आठ नो हजार तक गया, एक बैच के अंतर, कुल मिलाकर 172 हमारे सेंटर्स थ उजहे, गौर्मेंट आफ इंडिया की तरफ से सेलेक्ट किया गया, टू ट्रेन IRS ऑफिसर्स, मतलब कोई छोटी मोटी सेमिनार टाइप नहीं, ना, उनका प्रॉपर बैच होता है, जैसा कि आप जानते होंगे, UPSC क्वालिफाई करने के बाद में, जो टॉप 50 रेंकर्स हो तो फुल डे क्लासिस होती है, बीस दिन का शडूल होता है, आपके साब से अगर मैं कम्पेर करके चलूँ तो लगभग 40 लेक्चर उनके होते हैं, और वो ट्रेनिंग लेने के बाद में, फिर उनको पोस्ट मिलती है पहली अससेस्टेंट कमिशनर के, तो ये तो रहा है मेर टीचिंग रिकॉर्ट और अब मैं आपके सामने यहां पर हूँ, लगभग पौने दोलाक से उपर स्टुएंट को हम पढ़ा चुके हैं, और इन बिट्वीन जो हमारी उपलब दिया रही हैं वो ये, कि 11 टाइम, 11 बार हमारा बच्चा हमारे सब्जेक्ट में, आल इंडिय यहां पर जो एंकरिंग करते हैं कि मेरे बारे में बताएगा, तो इसलिए मैं न सोचा कि मैं खुदी अपने बारे में बता देता हूँ, तो ऐसे करके है, ठीक है, अब मेरे बारे में बात हुई खतम, कुछ और जानना हो तो आप मुझे बता दीचिएगा, ठीक है सर जी, आज बदाम रगडा नहीं पिया, नहीं बाबू, मैं पिछले दो-तीन दिन से थोड़ा कोल्ड और फीवर हो गया था, अभी भी दिख रहे हो टेबलेट के वज़े से थोड़ा पसीने आ रहे हैं हलके से भी भी, तो वैसे कर, कोई बात नहीं, ऐसा कोई दिक्कत नहीं है, क आप कहा रहते हो, मैं आपके दिल में रहता हूँ, जरा जहां कर देखिएगा, आप जहां कर देखोगे, मैं आपको दिखाए दे जाओंगा, तो भूरा मेरे, हाँ, अच्छा, दूसरा बता दू में, यह भूरा, मुन्ना, कबूतर, यह मेरे प्यार के शब्दे हैं, ठीक ह आइए, काम की बात करते हैं, यहां पर आकर, और हाँ, एक चीज़ और, मेरी क्लास का एक नियम यह है, कि आपने ऐसे मूँ फुला की मत बैठना, हसना नहीं, कुछ नहीं, क्योंकि जब हम कोई भी काम, पूरा रस लेके करते हैं ना उसमें, तब ही वो सफल हो पाता है, इस पर मैं आपको थोड़ा और गाइड करूँ आगे चलके, कि ठीक है, आप मेहनत तो कर लेंगे, दस गंटे पढ़ने तो बैठ जाएंगे, लेकिन उसको productive hours कैसे बनाएंगे आप, कैसे अपने mind को आप balance रखकर, बहुत शांदार तरीके से अपनी पढ़ाई करके चलेंग क्योंकि जिनका running one आता है, लगबग वो भी उतना ही पढ़ते होंगे, और जो बच्चा fail हो जाता है, वो भी शायद उतना ही पढ़ता होगा, लेकिन फरक कहा रहे गया, अंतर कहा रहे गया, दिमाग लगबग समयं बराबर ही होता है भाई, लेकिन उसको इसको इसको कैसे क बता हूँ आज आपको हाना, कौपी है ना आपके पास में, हाँ, नोट कर लिए जीगा प्लीज, ठीक है बबु, विक्रान, सी स्ट्रीम, यश्गूला, ट्रैक, गाइडर, तो यहां सलेबस के जब हम बात करते हैं, तो आपका सलेबस बटा हुआ है ये दो ग्रूप में, ये आगया भाई साब, ग्रूप नंबर वन, फटाफट से मुझे इनकी सब्जेक के नाम बता होगे, देखो अगर आप ये सोच रहो कि मैं बोलता रहूँ, आप खामोश बैठे रहोगे, तो ये नहीं चलेगा, बिल्कुल भी, मुझे फटाफट से सब्जेक के नाम रहे है, और ग्रूप टूप के अंदर कौन कौन से आ रहे है, तो एक, दो, तीन, एक, दो, तीन, जी पहला पेपर बोलो फटाफट से भाई, साथ डेमो क्लास है, हाँ, ये डेमो क्लास है, ये भी कोई फॉर्मल डिसकेशन नहीं आपके सब्जेक का, मैं आपको इसमें ये है, तो सारी बातों की जानकारी आपको होनी चाहिए, ताकि आप एक बैस्ट बायर बन सकें, ठीक है, सार अच्छे से देखो, और उसके बाद ही आप, डिसाइड करना, और मेरा वादा है, ये वीडियो देखने के बाद में, आपका दिमाग स्थर हो जाएगा, फिक्स हो ज बताएंगे, सब लोग मिल मिल कर, क्योंकि हम दोनों मिल के काम करेंगे, ऐसे नहीं कोई एक ही काम करेंगा, सर कॉर्परेट और लाउस, तो दूसरा पेपर आपका लौका हो गया, ठीक है, पेपर नंबर जो तीन है आपका, वो बता रहे हैं मुझे टेक्सिश, औरे वा वा क्या बात है, सब भर के बैठे हैं पहले से, यहां बताएए, अगला पेपर कौन सा, गुरूप टू के अंदर, सर पेपर नंबर हो गया जी अपना, चार, और यह हो गया पेपर नंबर पांच, और यह हो गया आपका पेपर नंबर, छे करके, सर यह पेपर हो गया जी कॉस् उपर में अगला पेपर से हमारा ओडिट का है और नेक्स्ट वन इस अगला पेपर एफ एम और एसम का है साब बास बहुत बढ़िया बात शानदार तो इसमें मैं लेने वाला हूं आपका ये वाला पेपर इस पेपर की जितनी महिमा गाई जाए उतना कम है ये पेपर आपकी रोजी रोटी तयार करेगा क्योंकि आपको प्रेक्टिस टेक्सेशन में करके चलनी है करियर बनेगा आपका ये पेपर जहां दीजिएगा इसी बात पर आपको रखके चलना है तो यहां आपके आते हैं दो बाते मालिक जी टेक्सेशन के अंदर एक आपका direct tax और एक आजाता प्रभू आपका indirect tax अगर आसान भाशा में बोलू तो direct tax मतलब आपका ये income tax आ गया और indirect tax मतलब आपका जीस्टी आ जाता है 50 marks का आपका ये है और भाई मेरे 50 marks का आपका ये आ जाता है ठीक तो मैं कहां हूँ इस map के अंदर यहाँ पर है ठीक अब पहले ये तै करते है मैं अपनी subject पर बाद में discussion करूँगा कि आपको अपनी तयारी करनी कैसे है कौन कौन से paper आपको पहली देने है कौन से बाद में करने क्या है group 1 के अंदर content थोड़ा सा जादा है आपका as compared to group 2 अब यहाँ पर आपको हो सकता कहीं से सलाहा मिल रही हो कि यह कर लो यह कर लो group 1 में अभी और इनमें से कोई एक कर लो अभी चाहे तो direct text पहले कर लो या GST पहले कर लो और दूसरे को बाद में करना बाद में मतलब कि इस phase में जब आ जाओगे आप तब करना मैं बताता हूँ इस पर आपको दिक्कत क्या हो सकती है यह आपका period 1 है और यह है आपका period number 2 appreciate करना मैंने साथ में बताना जो मैं question पूछ हूँ आपसे ठीक है यह period 2 है आपका दिमाग ज़्यादा relax कौन से वाले period में होगा period 1 में यह period में फटाफट जवाब आना चीए भाई समय से नहीं मैं आपको चैन से कतई ने बैठने दूँगा हाँ जी सर जी देखो यहाँ पे ना जो दिमाग relax होगा कम आपका गर बात की जाए तो हम इस साइड में period 1 में ज्यादा relax होगे उसके पीछे कारण है कारण यह है कि देखो यहाँ पर आते आते आपका group 1 complete हो चुका होगा तो group 1 का आपने करना होगा यहाँ पर revision तो यह आपका time consume कर रहा होगा दूसरा आपके कुछ एक backlogs पढ़े हुए होगे रही जाते हैं बच्चे कि जब class 2-3 चल रही होती है तो कुछ न कोछ छूट जाता है यहाँ backlogs आपके पढ़ेंगे वो आपका time consume कर रहा होगा और साथ में चूकि यहाँ पर बैठा है वो ताओ कौन ताओ औरे वो exam जो आपको देना है यह exam यहाँ पर है आप यूस तो करने ले लेकिन mobile application खुली होने के वैसे बैटरी आपके जा रही है तो यह आपके बैटरी को ऐसे रिकाल रहा होगा लिकिन अगर आप इस period में बात करके चले तो ना तो यहाँ आपको गुर्प वन का revision की stress आ रही है ना ही पीछो के back locks एक दम fresh fresh ताजा ताजा नए नए हैं आप और ना ही अभी आपके mind पर exam का stress है बिल्कुल भी तो मुझे बताइए आपको period वन में क्या करना चाहिए जादा सर मैं कह रहा हूँ यहाँ पर आकर do more and more classes आप जितना जादा classes यहाँ पर निबटा लेंगे आप अपने अगले period को उतना ही सोहाना बना लेंगे यह भूल मत कर देना क्योंकि हमारी कुछ-कुछ ऐसी कमिया हो जाती है जिससे की पूरा group फैल जाता है यह आपका यहाँ ज़्यादा सो ज़्यादा class करने का समय है क्योंकि यहाँ आपके कोई अधरवाई चीज आपकी mind के battery को खीच नहीं रहा है और यहाँ आप कीजिएगा do more and more revision more and more revision आपको करने हैं बोथ group की तरफी आपने move करना है 3 और 3-6 paper तो कुल है यार बोथ group देना है जटके में निकलना है जीवन में बहुत पैसा बनाना है तो पैसा बनता है speed से जितनी फटा फट चीज़ों को निप्टाओगे ना काम करोगे उतना ज़्यादा आप life में जल्दी से growth कर पाओगे तो यह जो period 2 है इसमें ज़्यादा से ज़्यादा रिवीजन के लिए रखके चलो और पहले period के अंदर आप ज़्यादा ज़्यादा क्लासिस करके चलो तो कहने का मतलब यह कि इन में से DT या GST किसी को भी आगे आपने नहीं ले जाना है जो भी आपका इसी phase में खतम करना है क्योंकि जिन बच्चों ने पिछली बार ये गरती करी वह यहाँ पर आकर भाई एक तोट्रेस में आगे टैंशन में आगे अब यह और यहाँ पर खतम करना फिर यह आगे वह बच्चे बोध गुरूप दे ही नहीं पाए रेंक का ड्रीम लेकर बैठे थे अब पूछते की एक्जाम स्किप करूँ आगे दूँ क्या करूँ कैसे करूँ लानी तो रैंक थी दिनों तो बोध गुरूप था क्योंकि बोध गुरूप की थोड़ी वैल्यू होती आगे चलकर तो आप ये भूल बिल्कुल भी नहीं करके चलेंगे ठीक है जी हाँ सर जी एक दम ठीक है कौनों दिक्कत वाली बात नहीं है अब आईए अब बात करते थोड़ी सी सब्जेक्ट को लेकर कि जो मेरा सब्जेक्ट आ रहा है बाबू मेरे गुड्स एंड सर्विसेस टेक्स नाम तो बहुत ही सुन रखा होगा आपने इसका गुड्स एंड सर्विसेस टेक्स या एवन कोई और भी पेपर हो पेपर को क्रेक करने के लिए न आपको दो चीजों पर काम करना थोड़ा सा आपको पैटर्न चेंज करना पड़ेगा बाबु मेरे पढ़ाई का और वो बात नहीं रहेगी जो पहले हुआ करती थी थोड़ा सा अब कंटेंट बढ़ेगा अप्रोच बढ़ेगी रटाफ एकेशन तो ब्लुकुल हो ही नहीं सकता क्योंकि कॉंटेंट इतना ज पड़ेगी एकदम शीशे की तरह साफ होना चाहिए आपका जो कंसेप्ट है और दूसरी जरुवत पढ़ती है भाई मेरे यहां पर आकर आपकी राइटिंग प्रेक्टिस की है राइटिंग प्रेक्टिस की है सीए कोर्स के अंदर बहुत सारा बच्चा सिर्फ इसी वजह से फेल हो जाता है क्योंकि उसकी राइटिंग प्रेक्टिस नहीं होती है राइटिंग प्रेक्टिस कही न कहीं 12 तक ही छूट जाती है पढ़ता बहुत है यहां बहुत काम कर लेता है यहां काम नहीं कर पाता मैं आपको बताओं 50 percent weightage इसकी होती है 50 percent weightage इसकी होती है अगर आप सारे concept clear करके सारा content पूरसले बस याद करके बैठे हैं तो भ्रम्मे मत रहना कि आपकी तियारी हो गई है ना आपकी तियारी सिर्फ आदी हुई है हम इन दोनों पॉइंट्स पर कैसे काम करेंगे तो मैं आपको एक एक करके समझाता हूँ चीजों को आपको समझ में आएंगी बात है सबसे पहली बात यहां पर आती है आपके लिए यूज ऑफ हो टेकनलोजी कि यूज ऑफ टेकनलोजी न्यू स्कीम के अंदर न्यू सेस्ट के अंदर सी कका पैपर ठ्युलिटिकल है प्रेक्टिकल का बता रहु बाबू बता रहे हो आभी बता रहा हूँ यूज ऑफ टेक्नलोजी ये मैं एक जनरल बात कर रहा हूँ सभी पेपर्स के लिए क्योंकि आपने दिखा हुगा सब्जेक्ट स्पेसिफिक आपको हर जगे मिल रहा होगा मैं आपको एक ओवरल बात कर रहा हूँ यूज ऑफ टेक्नलोजी सी इंस्ट्यूट ने न्यू स्कीम के अंदर मिंडेटरी कर दिया है कि भाई बच्चे को सिर्फ ठेवरिटिकली रटवाना नहीं है अपने उसको प्रैक्टिकल लाइफ से अवगत कराना इंट्रिउस कराना है जैसे मेरे केस के अंदर में आपको बताओं कि मैं यूज करता हूँ GST का पोर्टल इन क्लास GST पोर्टल इन क्लास GST पढ़ते समय बहुत सारे चैप्टर साब के सामने आते हैं पर एक्जामपल जैसे चैप्टर आएगा रजिस्ट्रेशन का क्योंकि आप अगर बिजनिस कर रहे हो कारुबार कर रहे हो तो आपको GST डिपार्टमेंट के साथ ओ वाई सामने देखो आपको GST डिपार्टमेंट जाकर एक रेजिस्ट्रेशन लेना पड़ता है मैं मेरी बुक से आपको रेजिस्ट्रेशन का चैप्टर पढ़ाऊंगा बहुत शिद्दत से पढ़ाऊंगा यह मेरी किताब है यहां पर आकर मैं आपको दिखाता हूँ यहां पर में रेजिस्टेशन का चैप्टर है इस वाल दूसरे मॉडूल में है वो कर दूसरे में है तो यहां पर आप जब देखेंगे तो GST पॉर्ट से इंस्टूट में से मेंडेट कर दिया है तो क्या इंप्रेशन आएगा यहां से करने का मैं आपको बताता हूं कि आपने तो पढ़ लिया किताब से कि भई रेजिस्टेशन ऐसे होगा वहां जाकर होगा यह फॉर्म भनना है ऐसे करना है वैसे करना है उस सारे चीज़ पढ़ लिकिन अगर वो आपने यहां से पढ़ने के साथ साथ अगर GST पॉर्टल पर जाकर प्रैक्टिकली देख लिय कैसे भला यह रहा आपके सामने मैं दिखाता हूँ GST.gov.in करके GST के वेब साइट पर जाकर GST की पॉर्टल पे जाकर अगर आपने उसे देख लिया तो मालिक एक बात बताईएगा बात एक अलग ही लेवल पर आ जाएगी कि नहीं आएगी यह GST का पॉर्टल है जहां भी जरुत पड़ेगी हर क्लास में लगभग हमारा यह पॉर्टल खुल जाएगा यहां पर मैं लॉग इन करता हूँ मेरे खुद की दो कमपनिया है और दो कमपनियों के डेटा के साथ मैं आपको यहां बिल्कुल डियोरिंग ता क्लास लाइब मैं सिखांगा कि देख भाई GST पर जाके रेजिस्ट्रेशन ऐसे होता है इवेबल नाम का एक कॉंसेप्ट आता है वह इवेबल ऐसे बनता है ऐसे डस्ट्रॉय किया था इचन एवर्थिंग दिखाता हूं यहां पर आकर यह कैप्चा बोलेंगे क्या है एट वन फाइव व यह GST का अपना पोटल आजाता है ओफ़िस में आकर आपने यही सारा काम करना होता है यहां सर्विसिज पर आते हैं सर्विसिज पर देखिए रेजिस्टेशन आ जाता है लेजर है रेटर्न सहें पेमेंट से हैं यूसर सर्विसज रिफंड्स वेबल ऐबल ट्रैक आप्लि उसके बाद बूलता है सामने वाली रो में Application for Filing Clarification Amendment of Registration Core Field फिर उसके नीचे Amendment of Registration and Non-Core Fields and all ये सारे टैप सीखेंगे थेोरी के साथ practical भी करके चलेंगे मैं तो ये 2020 से कराता आ रहा हूँ लेकिन पिछले New Scheme के अंदर से Institute ने से mandatory कर दिया है आपका जो पेपर होगा जो टोन होगी वो इस पर मिक्स होगी इमानदारी से मुझे बताइए थियोरी पढ़ने के साथ सथ अगर आपने यहां से भी वो सीख लिया देख लेके अच्छा बेटा ये वाला फॉर्म ऐसे बनना ये ऐसे करके चलना है तो क्या आपको चीजें रिवाइज भी करने के जुरुद पड़ेगी नँद दिलवाले दुल्हनियां ले जाएंगे में शारुख खान का नाम क्या था बताइए बताइए सर उसमें नम राज था उसका कितनी बार आपने रिवाइज के अलिक लिक करिए एक नोट्स बनाए होंगे आपने जब मुवी देखी होगी बहुत पुरानी मुवी हो गई है शायद आपका जनम भी नहीं होगा समय पे फिर भी आपको पता ऐसे कैसे क्योंकि आपने उस मुवी को देखा है दिल से दिल से और जब हम उस चीज को जी लेते हैं प्रैक्टिकली फील कर लेते हैं देख लेते हैं तो उसको हमने रिवाइज नहीं करना होता है ऐसे ही मैं आपको सारी चीज़ें यहां पर सिखाऊंगा जिससे क्या आपको रिवाइज भी नहीं करना पड़ेगा और कॉंसे अलग लेवल का आपका आ जाएगा यहां पर मैंने न्यू रेजिटेशन पर क्लिक किया है क्लिक करने के बाद आप देखिए सबसे पहले पूछता है मैं कौन हूँ आई आम ए टेक्सपेयर मैंने का हा मैं टेक्सपेयर हूँ कौन से स्टेट से हूँ मैंने का दिल्ली से हूँ करा डिस्ट्रिक बोलो कौन सा है हमने का इस डली रच्षमी नगर है यहाँ अपना पैन बताईए यहाँ अपना जो पैन पर ने मारा वो बताईए आगे पर्मानिट अकाउंट नमबर बताईए इमेल आडरस दीजी मुबाइल नमबर दो OTP आएंगे उसके बाद में एक TRN नमबर जेनरेट होता है फिर TRN नम तर जो भी आपने त्योरी पढ़ रखी थी वो सारी कि सारी यहाँ से कवर होती है और यहाँ से पढ़ने के बाद जब आप आफिस में जाओगे अपने में तो एक मज़ा सा आ जाएगा कि यस मुझे काम पहले से आता है और सी इंस्टूट तो एक्जाम खेर इस पर जाता है तो चलान कैसे क्रियेट करना है और किस तरह से उसको फाइल करना है आगे कैसे पेमेंट्स करनी है वो सारी चीज अब यहाँ से सीख कर अपने चलेंगे मालिक ठीक है सर जी यह सर सर मुझे अकाउंट्स का का एक्स्परियेंस से तो मुझे कोई बैनिफिट होगा ब आपको करा के देंगे जिससे कि आपका वाके में सब्जेक्ट कंप्लीट होगा एक अलग लेवल पर निकल कर आएगी ठीक है चर जी उसके बाद कंसेप्ट क्लेरिटी के लिए हम और क्या करके चलते हैं तो इसके लिए देखिए लौके अंदर कोई भी वर्डिंग्स आती ह सेंटेंस आता है तो वो अंडरस्टेंडिंग जो है आपकी आपकी जो अंडरस्टेंडिंग है वो विद रीजन होनी चाहिए आपने शायद कभी सुना हो कि टीचर ये कह दे बच्चे ने क्वेशन पूछा कि सर ये ऐसे कैसे तो टीचर ने जवाब दिया चुप लौ में लिखा है इसलिए ऐसे बच्चा करा ठीक है ओके ये क्या बात ही भाई लौ में क्यों लिखा है यही तो आप पूछने के लिए पैसे दिये आपने पागल व्यक्तिवी पत्थर फैंकता है तो उसके पीछे उसका कोई ना कोई रीजन जरूर होता है तो जिसमें लौ बनाया लगगे उचाए क्या हन्या लौतता वगा 13 एशे जाओ तो कौनसी आफ हता रही है उडग आपको लेकर चलूँगा अपका जहां इधर धो जाने का मन करें चलो क्योंकि आगे गली बंद होगी मुझे पता है आगे अधिरी गली सर्वल फरवा के वापस लौट के आ सकता है तो वहां आप घूम के आ जाओगे तो आप मेरी बात पर पूर तरह से फिक्स हो जाओ कि हाँ यार यही सही रूट है अपना हम लोग अनलाइज नहीं करेंगे हम तो लोग बनाएंगे मैं आपको अब्जेक्टिव दूगा कि यह यह पोजिशन है बताइए यहां पर लोग कैसा होना चाहिए और आम शूर कि आप 90 परसंट सही लोग बना देंगे आपको भरोसा नहीं आपने उपर हम तो छोटे बच्चे हैं हमें दोबस लोग फालू करना फालू नहीं करना अपने लोग लोग आपने पढ़ाना है लोमेकर को बताना है कि लोग इस तरह से यहाँ पर निकल के आएगा ड्राफ्ट करके चलना है उसको तो जो भी काम करेंगे विद रीजन यहाँ पर करके चलेंगे उसके बाद में इसमें अगला पॉइंट आपकर निकल के आता है साहब कि जो हमारे कॉंपलेक्स कॉंसेप्ट होते हैं उनको कैसे हैंडल किया जाएगा आप देखा होगा पहले भी पढ़ते आ रहे हैं किसी भी लेवल पर हर सब्जेक्ट में न कोई न कोई कथिन क्वेश्चन कथिन कंसेप्ट होते ही हैं जो आपको समझ में भले ही आ जाते हैं लेकिन थोड़ से मुश्किल से अंदर दिमाग में घुस पाते हैं बार बार परेशान करते हैं बार बार रिवाइज करने पड़ते हैं वो आपको तो ऐसे ऐसे जो कॉंपलेक्स कॉंसेप्ट आते हैं पता मैंने क्या कर रखा उनके के लिए आविश्वास नहीं करोगे मैं उनका demonstration देखे चलता हूं उस concept को खेल बनाकर हम यहां क्लास में करके चलते हैं देखना चाहोगे मैं एक मिनट का आपको एक वीडियो दिखा रहा हूं कि किस तरह से हम अपने demos को यहां पर रख के चलते हैं आप मुझे बता देना sound है के demo देकर चलते हैं देखो जरा बात बात पर demo होते हैं अब हम आप से discuss करते हैं GST के अंदर जो input tax credit का concept है वो कैसे work करता है तो इसके लिए हमने बहुत ही शांदार सा demonstration लिया है आई मिलवाते हैं आपने कलाकारों से यहां इंसे में लिए यह हैं हमारे copper wire manufacturer और यह copper बनाते हैं देख सकते हैं ध्यान से great उसके बाद अगले जो हमारे इस chain में आते हैं next one compressor manufacturer है और यह बहुत शांदा सा compressor बनाते हैं और compressor का model भी इन्होंने यहां पर रखा हुआ है उसके बाद फिर इस compressor का इस्तिमाल करते हुए अगली stage पर बनाया जाता है कार का air conditioner AC बनाया जाता है तो यह AC manufacturer है और इधर यहां इनका AC रखा हुआ है उसके बाद AC की further supply करी जाती है और वो पहुंचता है car manufacturer के पास में और car manufacturer सहाब है आपका बहुत बस्वागत है और यहां से फिर यह इस AC को car में fit कर देते हैं और यह मारूती की कार आप यहां पर देख रहे हैं और आई आपको मिलवाते हैं सबसे बहतरीन हमारे सक से और वह उपर देखिए वहां पर हमारी सरकार बैठी हुई है नमस्ते जी नमस्ते सरकार जी आप यहां पर आकर वापस हम अपने पूरे गेम को करते हैं और आईए step by step समझने की कोशिश करते हैं शीज कुना समझना क् बस खेलना है आपको मेरे छोड़ छोड़े questions के जवाब देने हैं बस ठीक है अच्छा आपने क्या बनाया है copper है copper की wire आपने यहां पर यह बहुत शांदार wire बनाई है और यह आपकी copper की wire कितने की है 100 plus GST की 100 plus GST की है very good very good और अब यहां से होगा क्या हां तो जो copper की wire आपने प्यार करी हुई है इसे खरीदने के लिए customer आता है customer यहां पर आते हैं और आपने copper की wire बेच दीजिए कितने की बेची आपने 118 एक सो अठारा रुपे की great अच्छा आपके पास जू एक सो अठारा रुपे आपके दीजिए गिन कर देना ठीक से एक एक रुपे का हैसाब होगा यहां पर आकर 100 प्लस 18 आप दिखाईए 100 रुपे यह रहे 10 रुपे यह रहे और 8 रुपे यह इस प्रकार से यहां पर आ अच्छा और यह वायर लेकर अपने पास में चले जाते हैं अब मुझे पताईए यह आपके पास 100 प्लस जीस्टी आया जीस्टी एक टैक्स होता है क्या जीस्टी वाला पैसा भी आप रखेंगे यह सरकार को देख राएंगे ऐसे डेरो डेमोस्टेशन यह आउट्डोर था मेरे घर के बाहर पारकिंग है और मैंने वही पर एडेमो शूट किया अपना इससे क्या होता है कि हम खेल खेल में ही गहरी बात को सीख जाते हैं और जब तक वो कॉंसेट चल रहा होता उसमें हमें बहुत रस आ रहा होता है और चीज दिमाग में सीधी उतर जाती है जिससे कि हमें कॉंप्लेक्स कॉंसेप्ट को याद रखने जैसे कोई टेंशन हमारे दिमाग पर नहीं होती वो दिल में सीधा उतर जाता है ठीक है तो ऐसे हम यहाँ पर करके चलेंगे मालिक आई होप ही कि आपको पसंद आया होग आए उसके वाद मैं मैं आपको बताता हूँ यहां पर आकर एक्स्टर्न रिसोर्स जिस क्या है मिखस्टर्नोस तो रिसोर्स जैस उसके बाद अगला फेस्ट सुरू होता है आपका राइटिंग प्रेक्टिस का तो जैसा कि मैंने आपको बताया था मैं आई एरस ओफिसर्स को ट्रेन करता हूं पढ़ाता हूं तो जैसे मैं आपको दिखाऊ हूं यह मेरा यहां पर पहला बैश था फैबररी 2020 में ठीक है सर य आई पीएस एक आयारेस यह आयरेस ऑफिसर्स है क्योंकि अपना यूनिफॉर्म होता है तो यह वैसे करके हैं और इनमें से इतने महनती बच्चे मैं आपको बताओ यह आयरेस के लिए थे लेकिन आई पीएस के लिए थोड़ी रेंक और अच्छी चाहिए होती है तो आप देखेंगे तो यहां पर पीछे जो बैठे है यहां पर जो चहरा दिखरा हालका साब पीछे इन्होंने आयरेस के बाद आई पीएस के लिए सेलेक्ट हुए दोबारा दोबार यूपी सी करेक कर डाला भाई साथ और नाव शीज एस पी इन यूपी डिस्रिक बुलन शहर त दो यहां से क्या होता है हमें इसका क्या benefit मिलता है कि हम department जो है उसके इस side की सारी picture आपको दिखा देते हैं GST portal दिखाया with reasoning आपसे हमने बात करी Each and everything आपको बथा दिया है लेकिन department के उस side क्या हो रहा है टेबल को स्पार क्या हो रहा है वो हमें नहीं पता होता हो ता वो कौन के अंदर अपनी में इनको invite करते हैं और आपके department संबंदी जो भी questions होते हैं ध्यान से देख लीजिएगा all these are as of now deputy commissioner क्योंकि एक-दू साल के अब यह जो हैं देख रहे हैं कलकरता से हैं यह अंकिता है इनका नाम और यह यूपेसी में rank 2 था इनका और उसके बाद फिर और आगे बढ़े और आगे मैं कहा हूं इसमें अरे मैं यह रहा बीच में यह रहा है यहां पर मैं ठीक है तो इस प्रकार से यह हमें सवभाग्यप प्राप्त होता है और हम अब तो हम क्या नामे की यहां फेस टू-फेस मना इस्टूडियो में बुला लेंगे हमने कुछ इस तरह से यहां पर कर रखाइश ही जॉइंट कमिशनर श्री नरेदर यादव जी जो क्लास में हमने इनको बुलाया था और बच्चों के जो उस संबं इनसे पूछेंगे अपरेट कैसे डालते हो आपकी टीम कौन बनाता है मैं मानता हूँ कि यह वाला सवाल आपके एक्जाम में नहीं आएगा लेकिन आपको इतना कॉन्फिडेंस बिल्डप कर जाएगा यह सब्जेक्ट को परतिक कमांड दे जाएगा कि आप क्रैक कर जाए आप किन चीजों से अब मैंने पूने में बैच लिया था पहले फेस टू फेस बैच था वहां पर करीब हजारों बच्चे वहां बैठते हैं तो उसमें क्या था कि बच्चे जब 80% GST खतम हो गया था तो बुले साब हम टेक्स की चोरी ऐसे कर लेंगे वैसे कर लेंगे बच क्लास के अंदर ही मेरे का आजाओ बच्चों कुछ डाउट्स हैं और बहुत एक फ्रेंडली इट्मॉस्फेर क्रीट करके लगबग एक डड़ घंटे का वहां पर सेशन रखवाया जिससे कि बच्चों के मन के जो भाव थे वो सारे बाहर निकल के आए रोन ने बखुबी उन क्वेशन का अंसर के जो डिपार्टमेंट संबंदी थे माले कैसे करके यह हमारे फोटोग्राफ से कुछ एक जो हमारे बच्चे रैंक वन आई हुए हैं अर्जुन महरा यह सी इंटरमीडियट कहीं है और यह दिक्षा गोयल यह रैंक टू है यहां पर आकर यह नितिन तो बाबु मेरे कॉल करते हैं अपने स्टूडियो में बुलाकर या फिर वीडियो कॉन्फरेंसिंग के जरी ठीक है जी यह सर और इस प्रकार से हमारी यहां पर आकर मालिक बात होती है ठीक है गुरुजी ऑके तो सर इसिट मेंडेटिल डिस्क्लोज एस पर जीएस्टी रहा हूं जो बड़ी महत्वपूर्ण चीज है तो मुझे बताइए क्या इतना सब कुछ होने के बाद कंसप्ट क्लेरिटी में कोई इश्यू आएगा आपको यह सन्नों अरे क्लास में कुछ इश्यू आ रहा क्या है कि कि क्लास कोई दिक्कत तो नहीं है इसे करके यहां पर मालिक यह इतने सारी चीजे हम करके चलेंगे हम जान लगा देंगे हम फालतू कर जोक वोक तो नहीं सुनाएंगे लेकिन मैं आपके चैप्टर को इतना रसीला बना दूँगा आप ब्रेक नहीं मांगोगे इवादा है हमारा ब्रेक नहीं मांगोगे आप और जब भी कभी थोड़ा आलस आएगा तो ये डमरू आपको जगा देगा ठीक है जैसे श्रीमत भागवत गीता उसका जब पाठ होता है सुनाते हैं गुरू जी तो फिर किसी एक्स्टरनल जोकी जरूत नहीं पड़ती उसमें ही अपना इतना रस होता है ऐसे ही हमारे सब्जेक्ट के अंदर सोची जब इतनी सारी चीज़े होंगी तो कितना रस बरसेगा जैसे होली पर भीग जाते है न ऐसी भीगेंगे हम GST की बारिश में वादा है हमारा आपसे अब बात आती है ये तो होगी 50% तैयारी येस अभी तक 50% ही होई है अगला आता है राइटिंग प्रेक्टिस को लेकर राइटिंग प्रेक्टिस को लेकर तो इसके लिए हम क्या करके चलेंगे तो बच्चा अकसर ये पूछता है सर जी लेंगवेज कौन सी लिखनी है बच्चे के डाउट्स क्याते हैं मैं आपको बता हूँ अब यहां भी पूछ रहते हैं सर प्रेजेंटेशन कैसे देनी है सर लेंगवेज कौन सी यूस करनी है आई से एक स्टडी मेटल करनी है क्या करना है कैसे करना है तो इन तमाम बातों का जवाब मैं कैसे देता हूँ कि मेरे मुनना सुन एवरी चेप्टर से क्या रहे एवरी चेप्टर से एक क्वेशन बढ़ा सा, शांदार सा एक्जाम में आया हुआ, मैं लिख कर देता हूँ, मैं लिख कर दूँगा आपको, मैं लिख कर आपको दूँगा, कलास के अंदर, चेप्टर खतम हुआ, कॉशनन्तर शुरू होंगे, तो मैं लिख रहा होंगा, उसमें आपको पता भी लग जाएग प्रेजंटेशन कैसी जा रही हर चप्टर से लिखूंगा कम से कम एक क्वेशन बिल्कुल एक्जाम कंडिशन में वही साफसुत्री लेंग्वेज वही हैडिंग्स और इससे आपको लेंग्वेज का भी पता लगेगा यापके जो लिखने संबंदी सारे के सारे डाउट से व अपको हॉमवर्क में बस यहीं मिला करेगा भाकी समय इनिब टालूँगा आप उन्न आपी आपको कुछ न्हीं करने के जरूता बाकी सब क्लास में करा दूंगा revision भी मैं ही करा दूँगा आपको classroom के अंदर क्योंकि class शुरू होने से पहले revision होता है class के बाद revision होता है और उसके बाद फिर छोटे छोटे आपको हर class का 5-5 minute का पूरा सार मिल जाया करेगा तो आप जम मर्जी जिसे मर्जी फटा-फट चीजे को revise कर सकते हैं देख सकते हैं तो जब पूरा मैं करके दिखा दूँगा तो फिर उसके बाद आपका doubt नहीं रहेगा एक question आपको लिखना होगा और दो-तीन chapter के question लिखने के साथ ही आपको confidence आना सुरू जाएगा यह बात अब ठीक है भाई अब ठीक है इतना ही नहीं अब इतना जब लिखना आ रहा होगा आपको तो फिर मैं क्या करूँगा आपके लोगा बाबु मेरे टेस्ट और टेस्ट होएंगे आपके chapter wise कितने दुख की बात है कि आपके जब स्कूल में थे तो टेस्ट होते रहते थे इसर्म और इसर्ग किस नाम पर पतानी क्या के टेस्ट आपके चलते रहते थे घाया ना हर हफते पंदर दिर में आपके writing practice चलती रहती ठीक और मजे की बात है जब इतना बार्यक्तिक करने के बाद आप examination में जाते थे ना तो वो भी आपको यूटी जैसा ही दिखता था आपको अलग से कोई स्ट्रेस नहीं आता था मैंड को पर लेकिन यहां सी एक अंदर सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है कि कंटेंट इतना ज्यादा होता कि बच्छा पढ़ाई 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 करो उसी में लगा रहता है यहार वो लिखने को समय नहीं मिल पाता है मैं क्या करूंगा मैं यहीं क्लास्रूम के अंदर राइटिंग प्रेक्टिस करूंग और आपके चप्टर वाइज टेस्ट लोंगा से टेस्टी कॉपी मिलेगी ओई यस अगर टेस्टी कॉपी आपको नहीं मिल रही है तो टेस्ट देना ही भी का रहा है आपने अपना असेस्मेंट कहां कर पाए फिर क्या आपने कहां गलती की क्या करना चाहिए था क्या नहीं करना चाहिए था तो आपको इसकी जो आंसर शीट है आंसर शीट है वो आपको रिटर्न मिलेगी वापस मिलेगी शुरू की दो-तीन क्लास के दौरान ही आपके सारे चप्टर के टेस्ट आपके पास पहुँच चुके होंगे चप्टर खतम हुआ फटाफ़ टेस्ट दीजिए और काम हो जाएगा अब शाहिए आप लाइव में हैं गूगल ड्राइव लिया है और जैसे मर्जी लिया है टेस सब को देंगे और जो बच्चा अपने टेस्ट समिट कर देगा हफ्ते-दस दिन के अंदर सकी कॉपी उसको मेल पर ही वापस लौट कर आ जाती है वो पूरा तरीका बता हूँ कैसे करना उसका पूरा प्रसस बता देंगो मैं आपको टेस्ट कैसे देना है इतना होने के इतने पर भी बच्चा फेल हो जाता है वो क्या रही अब कौन सी कमी रह गई सर जी कमी ये रह गई यह उसमें कि वो तीन घंटे का जो रंगरंग का रिक्रम होता है जो सी इंस्टूट एक्जाम लेता एक्जामनेशन हॉल में जब बच्चा बैठता है तो वह उसके हाथ प एक्टरस मल्टिपल टाइम रिहर्स करते हैं चीजें को जो बड़े-बड़े सिंगर हैं किता-किता रिहर्सल करते हैं तब अपने एक परफॉर्मेंस देते हैं और सी ए स्टूटेंट बिना रिहर्सल किये एक्जाम देने चला जाता है सोच ब कितना बड़ा रिस्क लिए है कितना बड़ा रिस्क लिए रहा है और मैं कहता हूँ भाई सब एक मेजरिटी अफ दस्टूडेंट इस वजह से फेल होता है उसे लिखना नहीं आता है तो भाई यहां पर मैं आपको दूंगा सैंपल पेपर बिलकुल हूब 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 यहां तक ही फॉंट वही रखूंगा जो सी इंस्टूूट रखे चलता है सी इंस्टूट के पैरामिटर को फॉलू करते हुए उन्होंने फ्रिट्र पर यह वेटेज दे रखी है उसको फॉलो करते हुए मैं आपको बता के चलूँ कि यह आपका सेंपल पेपर है दो सेंपल पेपर में कम से कम आप से लिखवाऊंगा और वो चेक होकर भी आपको मिलेंगे इसके बाद जाना एक्जामिशन हॉल देने के लिए टीका लगा के फिर आप देखते कैसे नहीं आते हैं आपके ओलेंडी हाईस्ट मांक्स ग्यारे बार आये हैं मेरे बच्चे का ओलेंडी हाईस्ट मांक्स यूही नहीं आ गए हैं बस एक वादा करना पड़ेगा एक वादा मेरी तरफ से है कि मैं जितना बोल रहा हूँ इसमें मैं कोई भी बेहिमान के करना चाहिए और एक बर जब सेलेक्शन कर लो तो उस पर डाउट नहीं करना चाहिए जीवन में ध्यान रखना गुरू बहुत मिलेंगे आपको जीवन में अलग अलग स्टेज पर अलग लग तरह के गुरू मिलेंगे आपको ठीक है तो जो मैं जैसा कहते जा रहा हूं वो करना पास ना हो पाए तो मुझे बैमान बता देना कि हमने वैसे किया जैसे आपने कहा और यह हमारे दिक्कत हो गई तो बिले मुझे कर देना सारा उसका नुकसान का हर जाना मेरे उपर ठोप देना किसा आप ने गद्दारी कर दी हमारे साथ में लेकिन आप वो करना जैसे मैं कहा के चल रहा हूं सब पेपर में किस ताइप के कुश्चन्स आते हैं यह यह कि य दिक्त देना केต़ु गएगे और इसमें आपके निमरीकल कुश्चन्स भी आते हैं तो आप इसे ऐसे मानो 50 पर सेंड यह 50 परसेंट आपका यह 9 banalчure मोटी मोटी लेंग्वेज में सब के स्टरी टाइप मतलब के सड़ाइप का मतलब ऐसा है कि देखिए बिकव वगरा में क्या होता है कि बोल देते कि डिफाइं दा वॉर्ड फैमिली का मतलब क्या उसे बताईए यह तो गया स्ट्रेट फॉरवर्ड थियोरी कोश्चन लेकिन सिचुवेशन क्रियेट करके कि एक हस्बेंड ने अपनी पतनी को यह वाला गुट्स बेचा इस पर जियस्ति लगेगा नहीं लगेगा तो वहां आपको अपलाई करना पड़ता है कि क्या यह दोनों फैमिली की डेफिनेशन में आते हैं कि नहीं आते हैं इससे बोलते हैं बेजड क्वेशन या के स्टेडी बेज़ क्वेशन बोलते हैं उसको अपलाई करा के दिखाना पड़ेगा आपको इस टाइप की क्वेशन सापके यहां पर पूछे जाते हैं साहिब ठीक मालिक यह सर जीए ठीका फुल फॉर्म क्या होता है ऊपर लिखवाय था मैंने शु क्या क्या आपको कराने वाले हैं पहले मुझे बताओ यहां तो कोई दिक्कत नहीं बाबु मेरे नई सर कोई दिक्कत नहीं है तो चलिए आगे बढ़ते हैं अब सबसे एहम बात पर और आजाईए और सारी एहम एहम बात मैं आपसे आज करने वाला हूं यहां पर आकर मैं को बताऊं बाबु मेरे कि आपको जो क्लास लेनी है उसका मोड क्या रहेगा दो मोस्ट इंप्रेंट थिंग सर हम लाइव क्लास ले ओफ लाइन ले कौन सा मोड ले क्लास मिलती है बाजार के अंदर आपको तीन तरीके की एक होती है हंडिट परसेंट लाइव बाबु मेरे आइम नौट टॉकिंग आउट अल्ली माइसेल अब बाकी में भी ध्यान रखना हंडिट परसेंट लाइव एक होती आपकी हंडिट परसेंट रिकॉर्डिट जिससे ओफ लाइन या गूगल ड्राइव मोड या के नाम से भी बहुत जानते हैं और एक तीसरा होता है इन बिट्वीन कि इसमें आपका लाइव भी होता है और प्लस इसमें रिकॉर्डिट भी होता है लाइप लस रिकॉर्डिट ऐसे करके बात करते हैं मैं पंद्रा फरवरी से 15 और फैबरी से आपका यह जी एस्टी कि यहां पर शुरू कर रहा हूं एक दम फ्रेश टाजा टाजा विद्शूल अप अमेंडमेंट हर 6 मीने पर आती हैं अए रिपीट इधर वह बाइस साफ इधर इधर होधा इधर जो हमाराई पेपर है ना इसमें अमेंडमेंट हर 6 Tuesday है मदास ब्रेचिंजर्ड ऑन इसके औ इसलिए आप प्रफर करेंगे रिक्मेंडेशन है कि आप लाइव बैच ही जोइन करें टेक्स का पेपर मैं बाकी पेपर की बात नहीं कर रहा हूँ टेक्स का पेपर बड़ा डाइनामिक है लौ मेंकर ने लौ बनाया ऐसा आप बोलोगे मैं तो नहीं जा रहा है इसके रास्ते पे मैं तो यहां जाएOS चानगँ वहां जाए इसलिए यहां पर आईए दूसरी चोईस यह है पहली चोईस फर्स चोईस पहली पसंद कमला पसंद और दूसरी पसंद आपकी सेकंड चोईस आपकी यह होती है कि अगर टाइम सूट नहीं कर रहा है तो आप यहां आईए बट ध्यान दीजिए यह जो recording है न इसकी होनी चाहिए अधर ध्यान से यह recording इसकी होनी चाहिए fresh वाले batch की fresh batch की recording होनी चाहिए यह जो culture है live plus recorded तो अक्सर आपको इसमें धोका होगा क्या सुनो जाना ध्यान से क्या हो सकता है हो सकता है कि आपको यह एक दो तीन क्लास लाइव जिदी बाकी भाई सब रिकॉर्ड इड लगा दिया पूरा आपके दिमाग में अगर कुछ ना बोला जाए तो क्या आता है 50% शायद होगा 50% शायद ये रहा होगा लेकिन आपके साथ स्कैम होगा कि एका दुक्का क्लास है और बाकी पूरा रिकॉर्ड इड ये चल दिक्ड है टेक्स में दिक्ड ये है यार एगर कोई ऐसे आपको कहीं बाजार में मिलता है तो उसमें प्रॉबलम यह है कि यह recorded कौन सवाला होगा old recording ना पिछले बैच की रिकॉर्ड इंगा और पिछले बैच की रिकॉर्ड इंका मतलब क्या कि किस्ताबें भी आपको old मिलन वाली है पैसे आप नए देंगे किताब आपको पुरानी मिलेंगे दो चार छे लेक्षर शुरू के लाइव देकर आपको बहला पसला कर एडमिशन लेकर पैसे लेकर फिर आपके साथ ही होगा सारा कंटेंट आपको पुराना मिलेगा फिर रोते रहीएगा कुछ नहीं होगा तेक्स की पिपर में यह भूल बिल्कुल भी आप मत करती चुएगा हर छे महीने पर किताबे चेंज हो रहे हैं मेरी किताबे अप टू डेट हैं मेरी किताबों के डिलिवरी मुझे कल मिलने वाली है है ना ठीक सर जी तो यह आप गलती नहीं करेंगे और इस चीज का ध्यान रखके चलेंगे और अब बात करता हूं मैं अपनी किताबों के लिकर किताबे मेरी कैसी है बुक्स का क्या सीन यहां पर रहने वाला है तो देखे भाई आपको जो किताबे मिलेंगी मेरे यहां पर तो जो मेरी टेक्स्ट बुक आ गई अपनी प्रॉपर तरीके से टेक्स्ट बुक और यहां पर आपके प्रैक्टिस बुक आएगी दो टेक्स्ट बुक है दो प्रैक्टिस बुक है और प्लस आपके चार्ट्स आएंगे यहां पर रिवीजन वागरा के लिए ठीक है टेक्स्ट बुक में आपके आगए वॉल्यूम वन करके आगया वॉल्यूम टू करके आगया मैं दिखाऊंगे आपको इतनी मोटी मोटी ऐसे से होगी ज्यादा मोटी भी नहीं हाला कि यह अभी मेरे पिछले बैच की है पुरानी किताब है यह क्योंकि नई किताब मेरे हाथ में कल यह पिर्टे मेंठी कल मिलेगा तो आप देख सकते हैं यहां पर आकर एक सबसे पहले किताब की लंबाई चोड़ा देखने का मन करता है कि के वालिक लिए सर और एक किताब ही होगी आपकी टेक्सट ब्ुकंग में आ गई और दूसरी आपकी टेक्स्ट बुक यह है यह दू किताब मेरे पास कर लाएंगे ठीक हो गया दो टेक्स्ट बुक हो गई कर और एक मेंट और दो टेक्स्ट बुक के बाद में यह आएगा आपका compiler यह यह आपका compiler मैं आपको दिखाता हूं यह मेरे साथ में यहां पर compiler आपका यह रहेगा यह पुराना है कवर पीछ जाए ध्यान दिजीगा एकदम शांदार और भैतरीन वाला compiler है मजास आजाएगा पढ़के प्यार हो जाएगा किताब उससे एक compiler हो गया और साथ में आती ह एक पतली से आपकी एक और booklet यह आपकी quiz booklet करके है इसमें क्या है सर जी दिखाते हैं हम आपको इस quiz booklet के अंदर सी इंस्टूट ने नई scheme के अंदर आकर न एक ऐसे करके कुछ टाइप booklet डालिए बच्चों के concept टेस्टिंग के लिए तो यह मैं आपको अलग से यहां पर देखने के लिए मिलेंगे प्रेम से बोलेंगे राधे राधे ठीक है सर जी सर किताब बहार से दिखा दिखा दी अंदर से भी दिखाओ न कि यहां पर बता दूँ एक मिलेगा आपको कंपाइलर मिलेगा और एक आपको मिलेगी यहां पर आकर क्विज बुक्लेट कंसेप्ट टेस्टिंग के लिए है और साथ में आपकी चार्ट से यहां पर मालिक हो जाते हैं ठीक साब हां सर जी जो बुक है उसकी अंदर से शकल दि दिखा हुआ है यहां से आपका चैप्टर शुरू होता है इंट्रोडक्शन एंड कांस्टिट्यूशन का तो यही दसेम बुक आपको मिलने वाली है क्योंकि कोई भी समान खरीदने से पहले आपको पता हो न चाहिए कि आपका खरीदने के लिए जा रहे हो आपको क्या मिलने वाला है है ज integrity आडिए उसके बाद में छलते चलो चलते चलो चलते चलो चलते चलो भाई है ने सुन्दर बुक बताओ न कमेंट तो कर दो यार तो ऐसे करके यहां पर होता है यह आपको इस परकार से बुक मिलेगी ऐसा तो नहीं है पहला चैप्टर ज़्यादा अपने मज़ेदार कर रखा हो और बाकी चैप्टर में ऐसा ना हो और एक ऐसी बात करते हो बहुआ यह देख लो यह पूरा आप साइड में देख पा रहे हैं यहां पर ठेक है यह देखो और इच और इवरिफिंग इच और इवरिफिंग आपको ऐसे मिलेगी शांदार वाले मिलेगी यह देखो यह आपका चैप्टर यहां पर चल रहा है और कहीं से भी आप देख सकते हैं बुक को ओपन करके और उसके बाद में यह नया चैप्टर एड़ हुआ है नियू स्कीम के अंदर प्लेस आफ सप्लाई का तो यह इसका लीगल पॉइंट हो जाता है उसके बाद इसका एनालेसिस केस बना बना कर यहां पर मैंने कर रखा है एक एक बात को बहुत अच्छे से लाबरेट करके शांदार तरीके से कराखा है मैं आपको किताब में लिखवाने लिखूने काम नहीं करूँगा मैं आपको लिखवाने के प्रेक्टिस वो करूँगा जो आपको एक्जामनेशन हौल में लिख कर आना होगा किताब मेरी अपने आप में कम्पलीट है कोई दिक्कतवाली बात इसके अंदर नहीं है ठीक है जी यह सर कौनों दिक्कतवाली बात नहीं है तो यह आपकी रहेंगे मालक यहाँ पर आकर बुक्स आई होप और यह क्विज बुकलेट है यहाँ पर यह देखिए जो मैं आपको दिखा रहा था अभी यह क्विज बुकलेट आपकी यहाँ आ गई इंट्रडक्शन कंस्टिटूशन ऐसे से करके यह है ठीक जी और सर्वों दिखाओ कंपाइलर कंपाइलर देख लो यह आपका कंपाइलर यानी क्वेश्चनर है जो प्रेक्टिस के लिए में करके चलना है और इस तरह से आपके क्वेश्चन्स यहाँ पर मालिक दिये हुए होंगे क्वेश्चन का सोर्स क्या है वो भी आपको बता रखा होता जैसे आर्टीपी में 2022 का क्वेश्चन है या दिसंबर 2021 में पांच नमर का आया हुआ क्वेश्चन है यह तो ऐसे करके जो आपका MTP, RTP, पास्ट एक्वेश्चन क्वेश्चन्स जुलाई 2021 में पांच नमर का आया हुआ क्वेश्चन है इस तरह के क्वेश्चन्स आपसे पूछे जाते हैं तो यह जो क्वेश्चन देख रहा ना यह होते हैं आपके जो यह तो ही रहे ऐसे केस बना के दिया जाएगा और फिर आपको वो करना है और मेरे इस क्वेश्चन आंसर के बुक में आप देखिए रैलिवेंट प्राविजन अनालेसिस अंड कन्क्लूजन मतलब जिस प्रजेंटेशन मोड पर आपको एक्जाम में लिखके आना है उसी प्रजेंटेशन पर आपको हर चैप्टर यहां देखने के लिए वैसे ही मालिक मिलेगा ठीक है जी हाँ सब्सक्राइब और निमेरिकल questions भी सके अंदर आते हैं जैसे यह आपका निमेरिकल कोशन यहां पर आकर यह कोशन देख रहे हैं आप जैसे राइटिंग लिखा ना पता है क्या है तो अझत रहे हैं जिले और टिशर की जानकारी यहां पर मिल गई हो गएगी और बताऊ'll कुछ और आपके मन में सवाल हैं तो मैं उनको यहां पर हैंडल करता हूं है जो और साथ है तो दुनिया साथ है वरना वरना आंसुओं को तो आँखों में भी जगा नहीं मलती है ऐसे बूल जो करो वह वह हाथ ही नहीं मुझे शेर उशारी लिए कदुक का याद है बस ठीक है सीराजकुमा.com आप टाइप करोगे तो यहां पर यह दिख जाती है यह रही सीराजकुमा.com यहां पार ठीक है न मालिक तो यहां सारे चीज़ आपको देखने के लिए मिलेगे तो ऐसे करके हैं और और बताओ क्या सेवा की जाए अगर आपकी गूगल ड्राइव वाली क्लास लेंगे तो ओल्ड लेक्चर मिलेंगे क्यों देखो अगर आप लाइव जॉइन करते हो लाइव मिल जाएगा गूगल ड्राइव क्लास लेते हो तो आपको नए वाले लेक्चर से ही मिलेंगे भाई साब उसमें क्या होता है कि जैसे आपने गूगल ड्राइव ऑप्शन लि गूगल ड्राइब क्लास साथ साथ चलती रटी मेरा बच्चा ठीक है पर मेरी हार्दिक इच्छा है और कामना है कि आप ना लाइब जोईन करें ने लाइब बैच को 10 रुपर सस्ता रखा हुआ है पता है गूगल ड्राइब से लागि मेरा बच्चा हाँ आए लाइब के पहले ग्रुफ निप निप्ताते हैं और आप मेरा चैनल है से अचांव मेरा नंबर ले लो आप होई-षब नाइनेट-वन-डबल-0-1 टू-1 6-1 यह नंबर है आप से सेव कर लीच एगा ठीक है कोई शू हो तो बड़ा भाई हो आपका बेजजग पूछ लीजगा विट् दीजिए गया फिर कॉल कर दीजिए गा सर क्लास और यह तो बताए नहीं क्लास कब तक हतम होंगे तो मेरी जो क्लास है उसमें पिछली बार लगे थे मेरे 45 लेक्चर बट इस टाइम मैं मान के चल रहा हूं कि 40 से 42 लेक्चर में काम हो जाएगा 40 मान के चलो दिमाग के अंदर और संडे चुट्टी रखेंगे छे दिन क्लास रखेंगे शाम का समय होगा और मस्त इवनिंग का टाइम होगा आपका और यह साड़े पांच बजे से लिकर प्रभु इच्छा तक मतलब प्रभु आठ साड़े आठ वे तक साड़े आठ माल लोगा साड़े आठ या यह आपकी पंधरा फरवरी से स्टार्ट हो रही है क्लास लाइव क्लास से और गूगल ड्राइब और ऑप्शन ऑफलाइन ऑप्शन भी अविलेबल है मोबाइल अप्लिकेशन लैप्टाव यह वह सब पे चलती है क्लास कोई दिक्कत नहीं है और उसके बाद और क्या लेगा क्या लाइव ने दिखा तो बैक अप में देख सकते हैं जाके ठीक है लवी शारोडा वो जो क्लास से आपको मेल आएगा सीराज कुमार क्लास से ना तो मेल पर वो सारी इंस्ट्रक्शन दी होई होगी आप क्लिक करेंगे तो आपको स्टेप बाइस्टेप सारी अब आप से आई कॉंटक्ट में मैंटेन करके बढ़ाओंगा यहां ऐसे करके हां स्टूडियो है मेरा यहां पर कोई बच्चा आना चाहिए तो मुस्ट वैलकम पिछली क्लास में पिछली बैच में चार बच्चे आए थे यहां पर आकर बैठ गया तो मुझे कोई दिक्रत लिंक पर सरे टेस्ट मिल जाएंगे आपने अपनी स्वविधा के अनुसार टेस्ट लिंक मिलेगा आपको वहां कोग़्ा पर्जूर पर यहां काणि लिंक मिलेगा बर बर आपको को और जो बच्चा टेस्ट नहीं देगा मेरे पास लटवी है मैं प्यार भी बहुत करता हूं और कमर तोड़ता हूं और कमर तोड़ते समय ध्यान नहीं रखता कि लड़काय की लड़की ठीक है दोनों को बराबर प्यार करता हूं बराबर मैं धुनाई भी करूंगा ध्यान तुम ही हो माता पिता तुम ही हो अब पेरेंट्स वाला काम भी मैं ही करूंगा आपके लिए आपके तियारी कैसी चल रही है आपकी परफॉर्मेंस क्या चल रही है और मज़ी के बात बता हूं जो टेस्ट में टॉप करेगा ना टॉप थी होते हैं उनको मोटिवेट करने के में ही तरफ से कुछ प्राइज भी होता है मोटिवेशन के लिए होता है लेकिन वो सिर्फ लाइब में आपाता है प्राइज वाला फैक्टर तो लाइव क्लास कहां पर होंगी आजाओ सब प्लीज से अबाउट इंग्लिश बैच आप बच्चा मेरा एक नबील करके हैं फीर क्लास कहां पर होंगी एक हम चाहिकआ पर होगी मतलब यहीं पर होगी से राजकुमा दॉट को में आहिए में है वहां पर आपको नबर बी देखने के लिए अन्बर बर बात कर लिजिए का क्तो है तो कहां से खरदनी क्या क्राइब कैसे गर थोसे सब आप हाप nuo市 थीक ह कहीं पर चला ले ना वहीं चलेगी गारी तो यूँई चाल लेगी ठीक है और बताइए अधसर नी अधसरा नीसे नहीं की बात है अधसराई को मेरा स्वीर चुरुएट की बात है आप शानदार मस्त हाँ कभी कोई दिक्यत नहीं आती है टना टन हम शरा आपके स्टूडियो आजाओ प्लेस बता दो मेरे नंबर छोड़ देना में लोकेशन चोड़ दूगा आपको नंबर छोड़ देना मेरे समें दिया थना अपना नंबर आपको यह नाइट वंडबल जिरो तो यहां पे आपको रैफर करने के जुरूफ़् नहीं है मैंने सारा कोछ पूरी जान लगा रखी किताबों में आपको किताब की झलक देखने से पता लग गया होगा कि किताब हैं कितनी समार के बनाए हुए हैं मतलब एक-एक लाइन एक-एक शब्द पर कрыकेशल आ ही बताओ मैं एतनन आएगी भाई करने के बुक में लग जाता है आपका फॉर वर्किंग डिज मान के चलो भाई वह डिपेंट करता कि अप कितनी दूरी पर हैं पास में होंगे दो दुर होंगे तो चार दिन लग सकते हो जौदे दूर होंगे तो पास दिन भी लग सकते हैं पर कोई दिक्कत ने क्लासिस एप पर होंगी या वेब साइट पर तो वो तो एप वेब साइट पे आ रही होंगे लिंक मिल जाएगा आपको मेल आएगे लिंक पे क्लिक करना सारा मिल जाएगा आपको सरियए बैश कहा से पर्चिस करना ना यह पर एल्डान के वेब साइट से राजकुमा लगा यह यहां से कर लो मिलेगा कि जो की होती है तुरंत मिल जाएगी जैसे आपने और किया कि मिल जाएगी यह जी क्लास लेने के बाद भी इमेल नहीं आया आपके क्लास के बताओ ना तो टेक्निकल टिम कॉल को तुरंत आएगा भी ऐसे कैसे हो जाएगा और ठीक से चेक करो सिव भी स्थार्ट मार्च 15 मार्च 15 नहीं जैसे 15 फरवरी से बैस शुरू होगा यह तो 15 फरवरी से लेके फरवरी और मार्च 10 पहले से बस्केश आईक आप आते हो हां आता हुं क्ैल करता सथ ङलिक सकती और कर 중요ासी चाहिए यह जित्नी high कर सको ज besten Robin किड़ वと思lungs मैंने समझायो तसमें आपको जितने ज़्यादा कि लो कर लो आगे समेंना मिलने काया एक्साम का स्ट्रेस बेक detogie कैसे रिविजन का स्ट्रेस आपकी बैटरी तो चूद रहे होंगे इस पिट हistä जैदा कर सकते हो अभी कर सकते हो ज्यादा से ज्यादा ठीक है हैं तो क्या आप मुझे विदा लेनी चगई मुझे बताइये हैं है तरह आप Gazi lip निए जाओ Gazi लोगों मिल रहत के मिलकर 4 छा लोग आजाओ कोई दिक़्र्क नहीं है जो Gazi aaf site से है औरमस्ट वैलकम आये तो आने कोहीं से आ आ सकती आपको मेल आजाएगा बाबू मेल आएगा वहां मेल पर देख सारी चीज दे रखी होगी सर मैं हापड़ से हूं तो आजा ना स्टूडियो मैठेंगे टेबलेट ठीक है तो मुझे बताइए आप कोई कोरी नहीं बची तुम्हें आपसे विदा लेलू आतुम में दो दिन से ना तब खराब चल रही थी थोड़ा कोल्ड है और फीवर हो गया था पर चुकि डेमो देना था आपको तुम में भाई मैं तो तयार हो हमेशा डेमो जरूर दो मेरे बच्चा को तो आप गुरूप टू में भी पढ़ाओ ये क्या कोई भी सब्जेक्ट है नहीं यार मैं न लव यू ठाटा और मैं आपका मे 24 रिककोर्ड दिट पढ रहा हूं मुझे कोई प्राब्लम तो नहीं होगा ने प्राब्लम तो नहीं अमेंटमेंड क्लास करनी पढ़ेंगे ऐमेड मेंड मेंड्मेंड दिस बैच जो मैं लेने जा रहा हूँ इस फुली अमेंड़िड रिकॉर्ड इट पुरानी रिकॉर्डिंग के चक्कर में मत पढ़िएगा बाजार में बस कुछ अवेलेबल है ठीक है अरे मोबाइल पर भीजो ना में लोकेशन भीज दोंगा आपको टैबलेट ठीक है तो चलें बाबु येस सर थाइंक इस सो मच बहुत बहुत धन्यवाद बलो डमरू वाले बाबा तो जो पंची जहां से उड़कर आये थे वो अपने अपनी शाखाओं पर जाकर बैठ जाए गोसले में जाकर बैठ जाए बहुत बहुत धन्यवाद आपका मिलता हूं फिर आप से ठीक है थैंक यू सो मच बाई टाटा एंड लव यू बाबाई